Kanke विधानसभा क्षेत्र जीतू चरण राम वर्तमान में विधायक हैं। अगर बात करें हम करकट्टा गांव के जुमार पुल का, ये करीब 3 से 4 साल से एक आप पुल देख सकते हैं जो बना हुआ था, लेकिन बीच में इन्हें रोक दिया गया कुछ कारणवश। जो यहाँ की जनता का कहना है कि ठेकेदार ने उनका काम अच्छा नहीं होने के कारण उसे रोक दिया गया था। और जो यहाँ का आप करकट्टा गांव का जो जुमार पुल है, यहाँ भी ये जो देख सकते हैं वर्तमान वाला, इनकी स्थिति अगर देखें तो बहुत ही दयनीय है। और यहाँ पे आवाजाही का हो तो हो रही है, आप गाड़ी देख सकते हैं, बाइक वाला देखते हैं, सबों की समस्या इसमें आप अक्सर देखते रहते हैं। समस्या जो है आप ये किसी से छुपी नहीं है। अब आने वाले आगामी विधानसभा चुनाव भी है, अब देखना होगा। अब विकास के नाम पे तो ढिंढोरे पीटे गए हैं कि kanke प्रखंड में ये विकास हुआ वो विकास, लेकिन आप हकीकत देखना जाए तो आप इस गांव में आके देख सकते हैं क्या विकास है जीतू चंद्र राम का। अगर सड़क की हालत देखें पूरी तरह से यह बदहाल है। और आप यहाँ की समस्याओं को लेकर यहाँ की जनताओं का कहना है कि जीतू चंद्र राम जो है, आप देख सकते हैं, आप ऑटो जा रही है, किस अवस्था में कब लगती है, कहाँ गिर जाए उन्हें कुछ भी नहीं पता है। लेकिन यहाँ के जो बसिंदे हैं, यहाँ के स्थानीय निवासी हैं, उन्होंने साफ कहा।
और परेशानी पब्लिक को है आने जाने बहुत ज़्यादा। ये पुल खाली बना हुआ है, रोड नहीं बन रहा है। विधायक के स्तर से कोई काम नहीं हुआ है ग्रामीण में। हाँ, समस्या मान गांव में तो समस्या बहुत तरह से है।
समस्या क्या है ये बता दीजिए। तो बताइए, वही समस्या बारे में बताइए।
विकास के मामले में अभी किसी तरह से गांव में कुछ नहीं हुआ अभी तक। किसान को अभी हम लोग के एरिया में तो कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं मिला है।
लाभ नहीं मिल रहा है, सिर्फ नाम है।
हाँ, बस नाम है। हम लोग मान के चलिए अभी गृहस्थी करते हैं। देखिए सामने ये सब खेत जो हम लोग का है, इस सब में तो जो भी गृहस्थी लगाते हैं नुकसान होता है, उसकी किसी तरह से कोई भरपाई नहीं।
यहाँ जो है विकास का काम किसी भी एंगल से कुछ नहीं हो पा रहा है। जब विकास का काम ही नहीं होगा तो आज हम लोग संतुष्ट नहीं हैं और कभी नहीं रहेंगे। सबसे ज़रूरी काम है गांव मोहल्ला देहात में है कि रोड सड़क नाली चापाकल ज़रूरत जहाँ पर है, कोई काम नहीं है। 10 बार भी अगर एक बार हम जाएंगे उसके पास जो है तो वो वहाँ धुतकार के निकाल दिया जाता है। हो जाएगा जाओ, अब कुचर कूड़ा के दान में फेंका जाएगा वो पेपर तो काम होगा? किसी भी एंगल से नहीं होगा।
किसी भी प्रकार का उनके सहायता नहीं मिलती। जो आदमी वहां तक पहुंचते हैं लेकिन उन्हें दुत्कार कर निकाल दिया जाता है और उनकी समस्याओं को हल नहीं किया जाता। अब देखना होगा आगामी झारखंड विधानसभा चुनाव में जल्द ही होने वाले हैं, क्या फैसला लेती है यहाँ की जनता। लेकिन यहाँ की जो जनता, उनका कहना है कि मोदी लहर है, कुछ भी हो सकता है। अब किसे चुनाव जिताती जनता पर ही ये छोड़ दिया जाता है। संभावित प्रत्याशी में तो बहुत से हैं, सबों ने अपने अपनी दावा ठोकी है कि हम जीतेंगे और हमने ये काम करके दिखाएंगे अगर जीते हैं तो। अब देखना कि यहाँ पे जो होगा रिपोर्ट कार्ड होगा वो तो सिर्फ जीतू चरण राम का ही देखा जाएगा कि आखिर उन्होंने 5 साल में kanke की जनता के लिए क्या किया है। कैमरा सहयोगी दीपक के साथ मनीष झा, kanke विधानसभा क्षेत्र।